घर की इज्जत बचाने के लिए इन सात बॉलीवुड अभिनेत्रियों ने क्यों मार दी अपनी खुशियों को ठोकर और उसके पीछे की वजह क्या है? Number one ranimukherjee. Bollywood industry में एक से बढ़कर एक हिट मूवीज देने वाली एक्ट्रेस ranimukherjee अपनी लाइफ को अपने तरीके से जीना पसंद करती है। इन्होंने भी अपने घर की इज्जत बचाने के लिए खुद से कई कंप्रोमाइज किए हैं, जैसे इनकी फैमिली यह कभी नहीं चाहती थी कि ये छोटे कपड़े पहने, जिसके चलते इन्होंने अपनी फैमिली की वजह से से खुद को साड़ी और सूट में संजोए रखा और इनकी इज्जत कभी नहीं उछाली, अच्छी बेटी होने का फर्ज निभाया है। Number two TwinkleKhanna. Twinkle Bollywood की उन अभिनेत्रियों में से एक है जिन्होंने बहुत कम फिल्मों में काम किया और इसीलिए उन्हें कम फेम मिला, लेकिन उनका अपने परिवार के प्रति कितना प्यार है इस बात का पता चलता है जब वह अपने परिवार की इज्जत को बचाने के लिए बहुत छोटी सी उम्र में ही अक्षय कुमार से शादी कर लेती है। दरअसल ट्विंकल के परिवार की मान्यताओं के अनुसार लड़कियों की शादी जल्दी कर दी जाती है और ट्विंकल की मां डिम्पल कपड़िया का रिश्ता महज 16 साल की उम्र में ही राजेश खन्ना के संग हो गया था। ट्विंकल ने भी इस परंपरा का पालन किया, वह कभी भी अपने परिवार के फैसले के खिलाफ नहीं गई और खुद को एक अच्छी बेटी के रूप में साबित किया है। नंबर थ्री shilpashetty. यह वही शिल्पा है जिनको आपने फिल्मी पर्दे पर चमकते दमकते देखा है, लेकिन दोस्तों फिल्मों में जो सब कुछ चमकता है वो सोना नहीं होता है। शिल्पा ने अपने परिवार की इज्जत के लिए अपनी खुशियों को दांव पर लगा दिया। हम सब ने देखा कि कैसे कुछ लड़कियों को मजबूरियों के चलते छोटे कपड़े पहनकर फिल्मों में सीन शूट करवाने पड़ते हैं, समय समय पर उन्हें कॉम्प्रोमाइज भी करना पड़ता है। फिल्मों में काम करना शिल्पा का शौक भी रहा है, लेकिन वो अच्छी तरह से जानती है कि उनके घर वाले उनकी इस हरकत से बिल्कुल भी खुश नहीं हैं और वो अपने घर वालों को भी कभी परेशान नहीं देखना चाहती, इसीलिए एक्टिंग से दूरी बनाकर अपनी सारी खुशियां अपने परिवार वालों के नाम उन्होंने कर दी। नंबर फोर raveenatandon. इस बात से कोई शक नहीं है कि raveenatandon का अफेयर अक्षय कुमार और अजय देवगन जैसे सुपरस्टार्स के साथ रहा, मगर इन्होंने घर की इज्जत बचाने के लिए किसी से भी शादी नहीं की और अपने परिवार के पसंद के खिलाफ अनिल थडानी को अपना लाइफ पार्टनर चुन लिया, क्योंकि उन पर दो अभिनेताओं की वजह से वैसे ही बदनामी का धब्बा लग चुका था। इसीलिए उनके परिवार वाले कभी नहीं चाहते थे कि रवीना दोनों में से किसी से शादी करें। नंबर फाइव juhichawla, जो बॉलीवुड की टॉप अभिनेत्रियों में से एक है। जूही का स्वभाव इतना अच्छा है कि उन्होंने अपने परिवार की इज्जत को बचाने के लिए परिवार की पसंद बिजनेसमैन जय मेहता से शादी कर ली। भले ही वह जूही को पसंद नहीं थी, लेकिन जूही के परिवार को जय इतने पसंद थे, उन्होंने बिना सोचे समझे शादी के लिए हाँ कर दी। और अब जब वक्त बीत चुका है तो जूही को लगता है कि उनका यह निर्णय बिल्कुल सही था, क्योंकि जय मेहता ने उन्हें किसी भी चीज की कमी नहीं होने दी और उन्हें बहुत खुश रखा। नंबर सिक्स sonalibendre, जिन्होंने हम साथ साथ है फिल्म से हर घर में पहचाने मिली। सोनाली हमेशा एक लॉयर बनना चाहती थी, लेकिन उनके परिवार की इच्छा थी कि वो एक बॉलीवुड अभिनेत्री बने। सोनाली ने परिवार की बात मान ली और अभिनेत्री बनने के लिए कदम बढ़ाए, लेकिन उनका लॉयर बनने का सपना अधूरा रह गया, जिससे उन्हें गहरा आघात पहुंचा। फिल्मों में उन्हें वो सफलता नहीं मिली जिसकी उम्मीद थी।